त्रक्त्रों में चालाने ही और यह जा दोस्तों में त्रिश्टर आज पढ़ेंगे थार्म भूर्णव में ट्रांच्टर के मेशंज और शाओक चेलान में और थर्मल और थर्मल रनवे के कंडिशन में होता क्या है कि हमने यहां पर इनका एक डाइग्राम बना कर रखा हुआ है जहां पर हम यह देखते हैं कि जब कोई ट्रांजिस्टर चालन के फल्स रूप अत्यदिक उसके तापमान में ब्रिध्धी होती है कि जानते हैं कि लिकेज करेंट होती है तो ये हम जानते हैं कि कि लिकेज ब्रिधी होती है तो जस्ट क्या करेंट में ब्रिद्धी होती है तो कलेक्टर संधी पे पावर डिसिपेट होता है अर्थाथ साथ कट में हमने सीमबल में पीडी लिखा हुआ है अर्थाथ कलेक्टर जंशन पर पावर सकती च्छाय होती है और जब पावर सकती च्छाय होती अर्थाथ पावर जब लॉस होता तो उस जंचन पे टेमपरेचर कमान और भी अधिक बढ़ जाता है तो यहाँ पे इसके पश्चाट टेमपरेचर में ब्रिद्धी डबल तीच से दिखाया हुगा जो कि और भी ब्रिद्धी बजाती है यहीं प्रिक्रिया अभी एमने देखाते हैं कि थोड़े से टेमपरेच प्राइचर इसी प्रकार ये निरंतर बढ़ता चला जाता है और एक सतिती में करके थर Northern Condition में ही पहुँदियाता है अरध हक टाइजिटर हमारा जलुक करके लश्ट हघ्जंग सकता है अभी हमने देखा कि thermal runway में जब किसी transistor में apply हो जाता है तब उस condition में transistor को thermal runway से कैसे बचाया जाए तो इसके लिए हम एक युक्ति हीट सिंक का इस्तिमाल करते हैं अब हम जानेंगे कि यह हीट सिंक क्या है हीट सिंक जनरली एक metal कैप होता है जो transistor को cover रखने का काम करता है और transistor के हीट को कंड़क्ट करके वाई मंडल के माध्यम से उसको ठंडा करने का काम करता रहता है जैसे हमारे यह transistor है कि इसके ऊपर एक कैप लगा रहेगा जो कि ढगा रहता है कि यह मेटालिक क्या पोता है कि जब यह transistor हीट होगा तब उस कंडिशन में यह मेटल इसके हीट को अब्जर्ब करके वाई मंडल से ठंडा होता रहता है अब यह कई प्रकार की होती है बहुत से टाइप के मने हो जो चीप की हीट एनरजी को सोख कर वाई मंडल में भेज जेती हैं